Hello friends, welcome to Centre Study. हम सॉल्व करेंगे आपके सामने CTET paper 1 language 1 Urdu. तो हमारे इस यूट्यूब पर आपको सभी यानी कि उर्दू के सारे के सारे previous year question paper CTET के आपको इजीली मिल जाएंगे। चाहे आप लैंग्वेज 1 या आप लैंग्वेज 2 उर्दू की बात करेंगे तो हम आपके सामने एक पूरी सीरीज़ लेकर आएंगे जिसमें हम लैंग्वेज 1 उर्दू और लैंग्वेज 2 उर्दू कंप्लीट आपके सामने जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है 2018 से लेकर 2023 तक जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं हम आपके सामने लेकर आएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो। और इस वीडियो में हम लैंग्वेज 1 के यानी कि 2018 के पेपर के जो लैंग्वेज 1 है उसके 30 क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। और क्वेश्चन नंबर 91 से स्टार्ट करते हैं हमारा आज का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 91, जब तलबा को हिज्जे दुरुस्त करने और उसको बरतने के तरीके को तरीक़ेकार को सिखाया जाएगा तो वो पहला ऑप्शन है उनके सीखने की महारत को तेज़ करेंगे, उनकी इस्लाह करके बेहतर बनाएंगे। थर्ड ऑप्शन है उनके बहाव में इजाफा करेंगे और चौथा ऑप्शन है उनकी तख्लीकी सलाहियत को सलाहियतों को बेहतर बनाएंगे। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन है आपके सामने, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका option number 2। Option number 2 का मतलब है उनकी सलाहियत, उनकी इस्लाह करके बेहतर बनाएंगे। क्वेश्चन नंबर 92, ज़बान की क्लास में तामीरी तामीराती निज़ाम का मुतालिब है। पहला ऑप्शन है दोस्तों आपके सामने तालिब इल्मों को मुख्तलिफ अक़साम का मुताला करने की तरगीब, क्योंकि उससे अच्छी तरह किसी मसाइल के हल में पहुंचते हैं। सेकंड ऑप्शन है तलबा को उस्ताद की जानिब से सहूलत दी जाती है, वो अपने नज़रियात को बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ मीडिया का इस्तेमाल कर सके। थर्ड ऑप्शन है दोस्तों आपके सामने तलबा अपनी ज़ाती समझ और जानकारी की बुनियाद पर दुनिया के तजुर्बा शुदा शे और अक्कासी के ज़रिए ज़बानी महारतों में इजाफ़ा करके मुबनी करते हैं। और चौथा ऑप्शन दोस्तों आपके नेक्स्ट पेज में दिया हुआ है, तलबा अपनी ज़ाती तौर पर सीखने के तरीक़ेकार को तैयार करते फिर और उसे तर्ज और उसे तजुर्बा करते हैं। तो दोस्तों 92 का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, यानी कि तलबा अपनी ज़ाती समझ और जानकारी की बुनियाद पर जो उनको पहले से मालूम है उसी की अक्कासी के ज़रिए ज़बान की महारतों में वो इजाफा करते हैं। ये इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। अब पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 93 में, मंदरजा ज़ैल में किसी हिंदुस्तानी इलाकाई ज़बान को तरक्की देने को दावा नहीं मानी जाती है। पहला ऑप्शन है लोगों में उस लोगों में उसको ना जानने की ख्वाहिश। सेकंड ऑप्शन है सहूलियत का इस्तेमाल। थर्ड ऑप्शन है उसके वसी पैमाने पर नागज़ीर। और चौथे ऑप्शन पर है तर्जुमे की तर्जुमे की दुश्वारियाँ। तो दोस्तों 93 का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। यहाँ पर क्योंकि दावा नहीं माना जाता है पूछा गया है, तो इसमें इसीलिए इसका ऑप्शन राइट होगा कि लोगों में उसके ना जानने की ख्वाहिश, यानी कि लोग उसको जब तक लैंग्वेज को नहीं जानेंगे या नहीं समझेंगे तब तक उसकी जो ज़बान है वो ज़्यादा फ़रोग़ नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर 94, ज़बान की हुसूलियाबी होती है। पहला ऑप्शन है ज़रूरत के मुताबिक ज़ख़ीरा अल्फाज का इस्तेमाल करना। सेकंड ऑप्शन है माहौल की हौसला अफजाई के लिए एक तकनीक जिसमें बच्चे अपनी ज़बान सीखते हैं। थर्ड ऑप्शन है ग्रामर का तजज़िया किसी ज़बान जामे करने के लिए एक मुनज़्ज़म नुक्ता नज़र है। चौथा ऑप्शन है इंसानी दिमाग के बेशुमार सलाहियत की वजह से ज़बान सीखने के अमल को जारी रखा जाता है। तो दोस्तों 94 का जो ज़बान की हुसूलियाबी होती कब होगी, ज़बान की हुसूलियाबी ये आपकी तब ही होगी जब आपकी जो इंसानी दिमाग है वो बेशुमार सलाहियत की वजह से ज़बान के जो सीखना है, जो लर्निंग प्रोसेस है वो ज़बान का लगातार जारी रहे। कोई भी लैंग्वेज है आप उसको कंटिन्यू रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 95, ज़बान के मुअल्लिम मंदरजा ज़ैल में से किस तरह लिखने की महारत पैदा कर सकते हैं? तो लिखने की महारत के बारे में क्वेश्चन है, इमला करवाना, बच्चों को साफ लिखने के लिए कहना, जहन में महफूज ख़यालात को अपनी ज़बान में लिखने के लिए कहना और बच्चों को मजमून के ज़रिए लिखने के लिए कहना। तो दोस्तों यहाँ पर जो लिखने की महारत है वो इमला बेस्ट ऑप्शन हमें इसमें ढूंढना होता है। तो बेस्ट ऑप्शन जो हो होगा इसमें 95 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, क्योंकि जहन में जो महफूज ख्यालात है, जो उनके बच्चे के जो लर्निंग थॉट है, जो थॉट जो दिमाग में उसके चल रहे हैं, अगर वो इसको लिखेगा तो क्या होगा, उससे क्या होगा, ज़बान में महारत उसके पैदा होगी। हालांकि मजमून लिखने से भी होगी, बच्चों को साफ लिखने के लिए कहेंगे तो वहाँ पर राइटिंग स्किल्स अच्छी होगी, लेकिन जो बच्चों के थॉट है, थॉट जो प्रोसेस है जो उसके दिमाग में है, जब अगर बच्चा स्टूडेंट जो है, लर्नर जो है वो लिखेगा तो उससे ज़्यादा से ज़्यादा ज़बान सीख पाएगा और उसी से ज़्यादा महारत हासिल होगी। तो हमें बेस्ट ऑप्शन चूज़ करना होता है और बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अब बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 96 में, मंदरजा ज़ैल में ज़बान में से किसके ज़रिए सलाहियत पैदा की जा सकती है? पहला ऑप्शन है तलबा से बातचीत करके, दूसरा ऑप्शन है अगर तलबा नहीं समझ रहे हैं तो उनको खामोश बैठने की सलाह देकर, तीसरा ऑप्शन है गलतियों की निशानदेही करके और उसकी सलाह करके, चौथा ऑप्शन मवासलात के लिए ज़बान को इस्तेमाल करने का मौक़े पैदा करके। तो दोस्तों यहाँ पर जो ज़बान में सलाहियत पैदा करने की जो बात की जा रही है वो हम तलबा से बातचीत करके कर सकते हैं, लेकिन उसका बेस्ट ऑप्शन नहीं है। कभी भी खामोश रहने के लिए तो नहीं कहेंगे, तो ये तो सरासर गलत ऑप्शन हो जाएगा। तो हमारा जो राइट ऑप्शन होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर होगा, मवासलात के लिए ज़बान को इस्तेमाल करने का मौके पैदा करके। यानी कि हम बच्चों को ऐसे एक मौके प्रोवाइड कराएंगे, ऐसे उनको एक एनवायरनमेंट प्रोवाइड करेंगे कि वो अपनी जो भी उनके थॉट है वो डिस्कस कर सके। तो जिससे क्या होगा कि वो आसानी से अपनी सलाहियत यानी कि ज़बान की सलाहियत को पैदा कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 97, एक मुतासरीन किस सबक किन सबक से ज़्यादा किस किन सबक से ज़बान की तदरीस शुरू करना होता है? पहला ऑप्शन है समी तरीक़ेकार के ज़रिए मकसद को वाज़ेह करना, सरगर्मी के तालिब इल्म इल्मों की बहाली को बढ़ाना, तीसरा ऑप्शन है सबक के असल मकसद को पेश करना और चौथा ऑप्शन है ब्लैक बोर्ड पर लिखना। तो दोस्तों 97 का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 2 होगा, सरगर्मी के तालिब इल्मों की बहाली को बढ़ाना। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 98 पर। मुआलिजाती तालीम एक अमल है, हुक्म के ज़रिए, हिदायत नामे के ज़रिए, मनफी तरीक़ेकार या नज़रियाती तरीक़ेकार। तो 98 का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, हिदायत नामे के ज़रिए। क्वेश्चन नंबर 99, ज़बान में महारत पैदा करने के तरीक़ेकार को सिखाया जाना चाहिए। पहला ऑप्शन है साफ साफ वजाहत के ज़रिए, दूसरा ऑप्शन में कहा गया है तन्हाई में, तीसरा ऑप्शन में है एक मुनज़्ज़म तरीक़ेकार से और चौथा ऑप्शन है किसी चीज़ की तकलीद के ज़रिए। तो 99 का जो राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर 3 है, एक मुनज़्ज़म तरीक़ेकार, यानी कि एक जो एक आपका तरीका है वो एक मुनज़्ज़म होना चाहिए, उसी के ज़रिए क्या है आपकी ज़बान की महारत में ज़्यादा से ज़्यादा इजाफा होगा। क्वेश्चन नंबर 100, तलबा को ज़बान सीख सिखाते वक्त उसके अंदर तलफ़्फ़ुज़ की तफ़हीम में कमी हो जाती है, उससे कैसे बचा जा सकता है? तो राइट ऑप्शन हो, पहला ऑप्शन है क्लासरूम में आवाज़ बुलंद करना, दूसरा ऑप्शन है एक ड्रामाई अंदाज़ कायम करना जिससे बच्चे आपस में बात कर सकें, तीसरा ऑप्शन है गलती होते हुए गलती की इस्लाह करना, गलती होते ही गलती की इस्लाह करना और चौथा ऑप्शन है मखसूस सरगर्मियों को अमल में लाना ज़बान के माहिरीन के ज़रिए। तो 100 का दोस्तों राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 1, क्लासरूम में बा आवाज़ बुलंद करना। क्वेश्चन नंबर 101, पर्चाई सवाल बनाने के बाद मुअल्लिम मकासिद की जांच करेगा कि सवालनामे किस तरह से असल मकसद से ताल्लुक़ रखते हैं। पहला ऑप्शन है मवाद का अहाता, दूसरा ऑप्शन है सवालात की किस्में, तीसरा ऑप्शन है एतबार या एतमाद और चौथा ऑप्शन है दोस्तों दुरुस्तगी। तो सवाल अगर दुरुस्त होगा तभी वो जांच कर पाएगा। क्वेश्चन नंबर 101 का राइट ऑप्शन हो जाएगा 4। अब बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 102 पर। मुश्किल से पढ़ना डैश मुश्किल की अलामत नहीं है। तो यहाँ पर जो मुश्किल से पढ़ना है, अब यहाँ पे हमें एक ऑप्शन दिए हुए हैं, हमें ये बताना है कि कौन मुश्किल की अलामत नहीं है। हुरूफ और लफ्ज़ों की पहचान करवाना यहाँ पर मुश्किल हो सकती है। हिज्जे की रवानी, अगर बच्चा हिज्जे की रवानी करेगा बहुत तेज़ी से तो वो मुश्किल की अलामत नहीं मानी जाएगी, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। बाकी ऑप्शन को भी चेक करते हैं। पढ़ने की रफ्तार, उसकी बहाव या लफ्ज़ों की तफ़हीम और ख़यालात, तो इसीलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर 2 ही इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा।
103, मंदरजा ज़ैल में कौन सा बयान ज़बान के ताल्लुक से दुरुस्त नहीं है? क्वेश्चन नंबर 93 में, 103 में पहला ऑप्शन है हर ज़बान की अपनी ज़ाती शक्ल होती है। दूसरा ऑप्शन में है ज़बान का ताल्लुक तहज़ीब व तमद्दुन से है। तीसरा ऑप्शन में ज़बान के सादगी से पेचीदगी की तरफ बढ़ती है और चौथे ऑप्शन में मसनूई ज़बान तजज़िए की तरफ जाती है। तो दोस्तों 103 का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा, ज़बान की सादगी से पेचीदगी की तरफ बढ़ती है। यहाँ पर दुरुस्त नहीं है पूछा गया था, इसलिए यह वाला ऑप्शन है कि जो सादगी से पेचीदगी की तरफ, यानी कि सिंपल टू कॉम्प्लेक्स जाएगी और ऐसा नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 104, क्लासरूम की मश्क ज़्यादा बेहतर सीग़ ज़बान की तरक्की होती है। पहला ऑप्शन मुअल्लिम के साथ मिलकर किताब से कहानी पढ़ने से, दूसरे ऑप्शन में ग्रुप में अल्फाज की सही तलफ़्फ़ुज़ पर अमल करवाने से, तीसरे ऑप्शन में फ़र्दन फ़र्दन नज़में याद दिलाना और नज़में गवाने से, और चौथे ऑप्शन में है अपने पसंदीदा कहानी को किरदारों के ज़रिए अदा करने में हिस्सा लेने से। तो दोस्तों कभी भी जब भी कोई एक्टिविटी आ जाए तो ज़्यादातर केसेस में आपका वही ऑप्शन हो जाता है कि जहाँ पर भी बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिव होगा, और यहाँ पर भी एक ही जगह एक्टिव ज़्यादा हो रहा था ऑप्शन नंबर 4 में, अपना पसंदीदा कहानी को किरदारों के ज़रिए अदा करने में और हिस्सा लेने में, यानी कि कोई भी अपना मनपसंद का किरदार है उसमें बच्चा अगर हिस्सा लेगा तो उससे क्या होगा, ज़बान की तरक्की ज़्यादा से ज़्यादा होगी। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 105 में, रवानी के साथ पढ़ने का मकसद क्या है? दिलचस्पी बढ़ाना, तफसील से मज़ीद मालूमात हासिल करना, तीसरा ऑप्शन है क़िरात की तौसी करना और चौथा ऑप्शन है मालूमात हासिल करना। तो 105 का जो राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, तफसील से मज़ीद मालूम मालूमात हासिल करना रवानी के साथ पढ़ने का इसका असल मकसद है। अब दोस्तों आपके सामने एक नज़म दी गई है और एक उन्वान दिया गया, आपको उन्वान भी चूज़ करना होगा और आपको पढ़ एक बारी मैं आपके लिए ये पढ़ देता हूँ। अगर ना होता सूरज जग में दिन ही कहाँ निकलता, मुर्गा भी सोता ही रहता, बांग कभी ना देता, कभी फलक पर घटाएं ना होती, कभी ना बारिश होती, बारिश का मौसम ना होता, कैसे कोयल गाती। अगर ना होता सूरज जग में पौधे कहाँ पनपते, सूरज में गर्मी ना होती, आम कहाँ से पकते। इसके बाद है महताब रोशन ना होता, मौसम कहाँ बदलते, इस दुनिया के काम बिना सूरज के कैसे चलते, सूरज अगर ना सूरज गर ना होता इस दुनिया का क्या होता, दरिया में पानी ना होता, गल्ला कोई ना होता। गर अब क्वेश्चन है आपके सामने, गर सूरज गर जग में सूरज ना होता तो पहला ऑप्शन है मुर्गा बांग ना देता, सेकंड ऑप्शन है रात ही रात होती दिन ना निकलता, तीसरा ऑप्शन है पौधे नहीं पनपते और चौथा ऑप्शन है ऊपर के सभी। तो दोस्तों ऑफिशियली इसका जो राइट ऑप्शन है वो तो सेकंड है, लेकिन इसका करेक्ट ऑप्शन सेकंड नहीं होना चाहिए था, इसका राइट ऑप्शन होना चाहिए था ऊपर के सभी, यानी कि ऑप्शन नंबर चार अकॉर्डिंग टू राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार आपका। लेकिन सीटेट ने ऑप्शन नंबर दो दिया था और उसको बाद में करेक्ट करेक्ट किया गया होगा। क्वेश्चन नंबर 107, अगर सूरज गर्मी अगर सूरज में गर्मी ना होती तो तो ये ऊपर कहा भी गया था कि अगर सूरज में गर्मी ना होती तो वहाँ पर क्लियरली मेंशन था कि आम हरगिज़ ना पकते। तो 107 का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, आम हरगिज़ ना पकते। क्वेश्चन नंबर 108, अगर महताब रोशन ना होता तो तो 108 में जो राइट ऑप्शन होता, क्वेश्चन में कहा भी गया था यानी कि नज़म में, अगर महताब रोशन ना होता तो मौसम कभी ना बदलते, यानी कि वहाँ पर थोड़ा सा क्लियर तो नहीं कहा गया था लेकिन कहा इसी तरीके से गया था, महताब रोशन ना होता मौसम कहाँ बदलते। इस लाइन में आप यहाँ पे इस आंसर को देख पा रहे हैं, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा मौसम कभी ना बदलते। इसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 109, आसमान का मुतरादिफ है। तो आसमान का जो मुतरादिफ है झलक है, मुल्क है, फलक है या पलक है। तो 109 का जो राइट ऑप्शन है दोस्तों हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन आपका फलक, आसमान का मुतरादिफ है फलक। क्वेश्चन नंबर 110, महताब के मानी है, तो महताब कहते हैं दोस्तों चांद को और आफताब कहते हैं सूरज को। तो 102 110 का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा चांद। क्वेश्चन नंबर 111, आफताब की ज़िद क्या है? आफताब जैसे कि मैंने अभी बताया आपको सूरज को कहते हैं, तो आफताब सूरज और सूरज का उल्टा होता है आपका चांद, तो उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा 111 का ऑप्शन नंबर दो जो कि महताब होता है। क्वेश्चन नंबर 112, इस नज़म का उन्वान क्या होना चाहिए? मौसम, सूरज, कोयल या मोर? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों 112 का ऑप्शन नंबर आपका 112 का राइट ऑप्शन हो जाएगा सूरज, क्योंकि सूरज की ही इसमें ज़्यादा बात की गई थी तो सूरज इसका उन्वान हो जाएगा। अब 113 से लेकर 120 तक आपको एक पैसेज दिया हुआ है और पैसेज से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। तो मैं इस जल्दी से आपको पढ़ देता हूँ। शहर हैदराबाद रियासत तेलंगाना का सदर मकाम है। यहाँ कई तारीख़ी कदीम और खूबसूरत इमारतें हैं। उनमें से एक इमारत चार मीनार है। मोहम्मद को मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने पंद्रह सौ इक्यानवे में तामीर करवाया। चार मीनार के चारों जानिब चार बड़ी बड़ी खूबसूरत कमाने हैं। सहन के छत पर एक मस्जिद और खानकाह है। फिर ऊपर कहा गया है मूसा नदी के दाईं जानिब सालार जंग म्यूज़ियम है। इस म्यूज़ियम को इस म्यूज़ियम का शुमार दुनिया के मकबूल तरीन अजाइब घरों में होता है। सालार जंग म्यूज़ियम के मुकाबिल स्टेट सेंट्रल लाइब्रेरी है।
शहर हैदराबाद के मगरिब में छः मील छः मील के फासले पर किले गोलकुंडा का फासले पर किला गोलकुंडा वाक़ है। ये एक पहाड़ी की चट्टान पर वाक़ है। इस किले के करीब ही हफ्ते गुंबद वाक़ है जो कुतुब शाही ख़ानदान के मकबरे हैं। यहाँ बड़ी बड़ी यहाँ बड़ी बड़ी पर पुरशुकूह इमारतें हैं। तो ये आपकी पूरा पैसेज था, इसके ऊपर आपके क्वेश्चन दिए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 113, चार मीनार की तारीम चार मीनार की तामीर किसने करवाई थी? पहला ऑप्शन है मोहम्मद कुतुब शाह, अब्दुल्ला कुतुब शाह, मोहम्मद कुली कुतुब शाह या अबुल हसन ताना शाह। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा 113 का राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर तीन, मोहम्मद कुली कुतुब शाह। ये ऑप्शन में ये आपका पैसेज में ही गिवन था। क्वेश्चन नंबर 114, यहाँ पर लिखा हुआ है मोहम्मद कुली कुतुब शाह और कब करवाई थी? एक सौ पंद्रह सौ इक्यानवे में। अगला क्वेश्चन यही है, चार मीनार की तामीर किस सन में हुई? तो ऑप्शन नंबर एक पंद्रह सौ इक्यानवे is the right option. Question number 115, Salar Jung museum के मुकाबिल कौन सी इमारत है? अदालत आलिया, दवाखाना उस्मानिया या बिरला मंदिर बिरला मंदिर या स्टेट सेंट्रल लाइब्रेरी। तो, तो समझ गए होंगे, ये तीन ऑप्शन तो कहीं पे जिक्र किए भी नहीं गए थे। ऑप्शन नंबर 115 का राइट हो जाएगा चार। क्वेश्चन नंबर 116, गुंबद कुतुब शाही की इमारतें हैं। पहला इसका जो राइट ऑप्शन है वो बिल्कुल लास्ट में गिवन था, पुरुष पुरुषकू। क्वेश्चन नंबर 117, मूसा नदी के दाएं जानिब वाक़ है अफजलगंज, कुतुब खाना, सालार जंग म्यूजियम या आपका अज्जा खाना। तो 117 का जो राइट ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा सालार जंग म्यूजियम, और ये भी आपका पैसेज में ही गिवन था। अब 118 क्वेश्चन में चलते हैं। किला गोलकुंडा, किला जो आपका किला है गोलकुंडा, वो वाक्य कहाँ पर है? पहाड़ी के अतराफ में या पा, पहाड़ के चट्टान पर या पहाड़ के नीचे या सतह ज़मीन पर? तो ये भी आपके पैसेज के अंदर ही गिवन था कि पहाड़ के चट्टान पर ये स्थित था। 118 का राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर दो। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 119 पर। इस म्यूजियम का शुमार दुनिया के मकबूल तरीन डैश में होता है, अजायब घरों में, सिनेमा घरों में, चिड़ियाघरों में या इनमें से कोई नहीं। तो ये था अजायब घरों में, ऑप्शन नंबर 119 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। दोस्तों हम ऐसे ही उर्दू के और भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपके सामने लेकर आने हैं 2018 के बाद से जितने भी हुए हैं, तो आप हमारे चैनल के साथ लगातार जुड़े रहें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। क्वेश्चन नंबर 120, जुनूब का मानी होता है पूरब, कश्ती, दरवाज़ा या दक्षिण। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। तो दोस्तों ये थे सीटेट 2018 का जो पेपर वन था और लैंग्वेज 1 उर्दू का हमने क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया। ऐसे ही क्वेश्चन पेपर को और जानने के लिए आप हमारे चैनल के साथ लगातार जुड़े रहें और आने वाली वीडियोस के लिए बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। हम 2018 के बाद से लेकर 2023 तक के जितने भी क्वेश्चन पेपर है उर्दू के, वो लैंग्वेज 1 और लैंग्वेज 2 दोनों ही सॉल्व कराने वाले हैं। तो आप अगर उर्दू की प्रिपरेशन करना चाहते हैं जिसमें उर्दू पैडागोजी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें जो उर्दू अपना लैंग्वेज लेना चाहते हैं, या तो लैंग्वेज 2 या लैंग्वेज 1 और सीटेट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं। वीडियो में लगातार बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।